अगर आप भिकलिंग पूरिंग पीने के शोकीन गें तो आपको भी साफ़धान रहने की जरूरत है और कोलिंग पीने से पहले उसके एकसपारी डीट जरूर चेक कर लें हमाचल के सोलन में एकसपारी डीट की कोलिंग बेचने का हम आमला सामने आया ग्रामी नक्षेतर में कई ऐसी दुकानेक हैं जो पिछले साल की कोल्डरिंग का इस्तिमाल कर रखी हैं और इसके साथ ही लोगों की स्वास्ते के साथ खिलबार को रहा के दुकान में पिछले साल की बचुई कोल्डरिंग को समाप्त करने के लिए ग्रामी नक्षेतर में दु वो एक्सपायर कोच चुकी थी, इसके बाद आसपास की दुकानों में जाच की गई, तो वहाँ पर भी cold drinks expired date की ही पाई गई, इसके बाद food safety विभाग के अधिकारियों ने मोचा सभाल दिया और जानकारी लिए, विभाग के अधिकारियों ने सोलन से लेकर अर्की तक कई जाएंगे, तो शेफ्टी टिपारमेंट इसका काम ही हमारा काम ही क्वालिटी चैक करना है, इसके लिए रूटीन में हमारे जोगी फुट सेफ्टी ऑफशर हैं, जिसके बाद एक का सोलन तहसीर और सोलन तहसीर और सौधी तहसीर का एरिया, एक बस बीडियन और अर्की का करते हैं, तो रूटीन में इंस्पेक्शन करते हैं, सैंप्लिंग भी करते हैं, और कई बार हो सकता है कि ग्रामिन क्षैत्र हो, वहां हमारे पास सोलन डिस्टिंग में इस टाइम 25-30,000 दुकाने हैं, इसमें छोटे वेपारी भी बड़े वेपारी है, तो हम कई बार डिपा जादा फोकस रहता है, जिनकी लाइफ बहुत कम है, और जैसे भी डिसी साफ से निर्देश आयए थे कि अर्की क्षैत्र में जो भी कोल्डरिंग है, वो एक्सवाइट की भी करी है, तो उसके सिंधर्म में हमने कल अर्की बजार और उसके जो नियर्वाई एरिया है, वो ज फोटी मोडी दुकाने में सबकी इंस्पेक्शन किये,